नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल ज्योतिष जतन में। ऋण यानी कर्ज वैसे तो लेना किसी को भी पसंद नहीं है, लेकिन इन दिनों कर्ज का फैशन बन गया है। कर्ज लेकर व्यक्ति अपनी ख्वाहिशें और अपने बच्चों की जरूरतों को पूरा करता है। जीवन में ऐसी स्थिति बन जाती है जिसके लिए कर्ज लेना ही पड़ता है, जिसमें बच्चों की शिक्षा, शादी, घर खरीदना, गाड़ी खरीदना आदि के लिए तो कर्ज लेना ही पड़ता है। कुछ लोगों को धन की तंगी, काम धंधों में मंदी के कारण भी मजबूरन कर्ज लेना पड़ता है। बाद में ये कर्ज कष्ट बनकर उभर जाता है। कर्ज आजकल लेना तो बहुत आसान है, पर उसे चुकाना बहुत ही मुश्किल होता है। ये तो जिन्होंने कर्ज ले रखा वो अच्छी तरह से जानते हैं। कर्ज की किस्तें बढ़ते बढ़ते और आर्थिक स्थिति खराब हो जाती है। इस हालत से उबरने के लिए फिर कर्ज लेना पड़ता है। एक बार कर्ज लेने के बाद व्यक्ति कर्ज के जाल में फंसता जाता है और हर वक्त डिप्रेशन में रहता है। अब आपको कर्ज के कष्ट से चिंता करने की जरूरत नहीं है। आज के वीडियो में हम आपको भगवान शिव का एक ही उपाय बता रहे हैं, जिसे आप हर सोमवार को आजमाएंगे तो निश्चित ही आपका सारा कर्ज उतर जाएगा। ये इस उपाय से करोड़ों लोगों को कर्ज के कष्ट से मुक्ति मिल गई है। तो आपने भी यदि कर्ज ले रखा हो, कर्ज से परेशान हो, तो कर्ज चुकाने के लिए ये उपाय करेंगे तो निश्चित ही आप भगवान शिव की कृपा से माला माल बन जाएंगे और कर्ज के कष्ट से 30-35 दिनों में ही छुटकारा मिल जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दर्शकों से अनुरोध करते हैं, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन को चालू करें, जिससे चैनल के वीडियो आप तक तुरंत पहुंचते रहे। ये उपाय आपको हर सोमवार को करना है। सोमवार के दिन नित्य क्रम से निवृत्त होकर ये उपाय करें। इसके लिए कुछ सामग्री लेनी होगी जो पहले से व्यवस्था कर लें, जैसे गंगा जल, काले तिल थोड़े से, थोड़ा सा गाय का कच्चा दूध, एक चम्मच सफेद चंदन पाउडर और जौ के दाने 9 पीस, स्टील का कलश और एक जटा वाला नारियल और कलाबा। ये सामग्री आप पहले से ही इकट्ठी करके सोमवार के दिन हम बता रहे इसी तरीके से उपाय करें। स्टील के कलश में शुद्ध पानी भरकर उसमें 9 बूंद गंगा जल की डाल दें। बाद में थोड़े से काले तिल चम्मच भर, थोड़ा सा गाय का कच्चा दूध, एक चम्मच सफेद चंदन पाउडर, जौ के 9 दाने, ध्यान रहे जौ के 9 दाने, इन सारी सामग्री को कलश के पानी में मिला दें। बाद में एक जटा वाला नारियल लें और उस पर कलाबा लपेटकर कलश पर रख दें। बाद में ये कलश अपने घर के मंदिर में रख के पूजा पाठ करें और भगवान शिव से कर्ज मुक्ति धन वृद्धि की प्रार्थना करें और बाद में ओम ऋण मुक्तेश्वर महादेवाय नमः ओम ऋण मुक्तेश्वर महादेवाय नमः इस मंत्र का जाप 108 बार करें। ध्यान रहे 108 बार एक माला जाप करें। ये कार्य संपन्न होने के बाद आप कलश को लेकर नारियल सहित कलश को लेकर किसी भी शिव मंदिर में जाएं और जल को शिवलिंग पर अर्पण करें और नारियल को मंदिर के आसपास किसी पीपल के पेड़ में रख दें। आसपास हो या मंदिर से बाहर हो या मंदिर के अंदर कोई भी पीपल का पेड़ हो, बाहर भी हो, उस पीपल के पेड़ में उस नारियल को चुपचाप रख दें। मान्यता है इस जल और नारियल के साथ आपका सारा कर्ज भी चला जाएगा, उतर जाएगा। ये प्रयोग 4 सोमवार तक करें, 5 सोमवार तक करें, जब तक कर्ज न उतर जाए तब तक करते रहें। लेकिन 4 या 5 सोमवार के बाद आपको चमत्कार नजर आएंगे। भोले भंडारी की कृपा से आपका सारा कर्ज खत्म हो जाएगा, घर में जमकर धन की बारिश होती रहेगी। इसी के साथ हम आज के वीडियो से विराम लेते हैं। जय राम जी की, जय माता।